दोस्तों जो अभी हमारे गेम के अंदर ईवो वोल्ट का इवेंट चल रहा है ये कल सुबह 4 बजे हमारे गेम से खत्म होने वाला है और कल 4 बजे ही गेम के अंदर आप लोगों को एक न्यू ईवो वोल्ट का इवेंट देखने को मिल जाएगा, जिसके अंदर दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर मेन प्राइस के तौर पर देखने को मिल जाएगी ईवो AK-47 का स्किन। और दोस्तों जो इसके अंदर आप लोगों को बाकी के स्किन देखने को मिलेंगे उसके अंदर दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर M1887 का स्किन देखने को मिलेगा, साथ ही में फॉर्मस का स्किन देखने को मिलेगा और आपको थॉमसन का स्किन देखने को मिलेगा। पर दोस्तों जो इसके अंदर आप लोग को मेन रिवॉर्ड देखने को मिलने वाला है वो आप लोगों के लिए यहाँ पर AK-47 का स्किन होगा। और दोस्तों ये जो ईवो वॉल्ट का इवेंट होगा कल सुबह 4 बजे ही गेम के अंदर आप लोग को देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों इसके अंदर जो आप लोगों के लिए ईवो गन का प्राइस रहने वाला है वो आप लोग के लिए 50 स्पिन्स रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग यहाँ पर किसी ईवो गन को निकालना चाहते हैं तो आपकी किस्मत के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपकी एक स्पिन में निकलती है फिर 2 स्पिन में। अगर दोस्तों अगर आप लोग की नहीं निकलती तो आप लोग को मिनिमम यहाँ पर 50 स्पिन करने पड़ेंगे, तभी जाके दोस्तों आपको गारंटीड कोई ना कोई ईवो गन मिल जाएगी। और अगर आप लोग के पास इन चारों में से कोई ईवो गन ऑलरेडी पहले से मौजूद है और वो निकल जाती है तो उसके बदले में आप लोगों को टोकन्स मिल जाएंगे। तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोग इस वाले ईवो वॉल्ट इवेंट पे से किस वाली ईवो गन को निकालना पसंद करेंगे। वैसे दोस्तों मेरे हिसाब से आप लोगों को आने वाले टाइम के अंदर और भी सारी गन स्किन रिटर्न की जाएगी, तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर सकते हैं। पर आप लोग कमेंट करके बताना कि आप लोग इस पर स्पिन करेंगे या फिर नहीं करेंगे। और दोस्तों अब बहुत जल्दी हमारे गेम से दिवाली इवेंट का एंड होने वाला। अगर अभी तक आप लोगों ने सभी फ्री के रिवॉर्ड्स नहीं निकाले, जैसे फ्री का बंडल, फ्री के गन स्किन्स, तो जाके आप लोग उन गन स्किन्स को निकाल लीजिए और बंडल्स को भी यहाँ पर क्लेम कर लीजिए, because 16 नवंबर के बाद से आप लोगों को इनमें से कोई भी रिवॉर्ड फिर फ्री में देखने को नहीं मिलने वाला। अगर दोस्तों आप लोगों ने अभी तक ये रिवॉर्ड्स नहीं निकाले या फिर आप लोगों ने किसी इवेंट्स को कंप्लीट नहीं करा तो आप लोग जाके फटाक से कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों सिर्फ आप लोग के पास यहाँ पे सिर्फ 2 दिन है और 16 नवंबर के बाद गेम के अंदर आप लोग को देखने को मिल जाएगा घोस्ट क्रिमिनल का इवेंट, जिसके ऊपर ऑलरेडी मैंने अपनी कल की वीडियो में आप लोग को फुल एक्सप्लेनेशन किया हुआ है। तो जाके आप लोग उस वीडियो को चेकआउट कर लेना, आप लोग को पूरी डिटेल्स मिल जाएगी घोस्ट क्रिमिनल का इवेंट कब से स्टार्ट होगा, उसके अंदर आपको कौन कौन से रिवॉर्ड्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। और कल गरीना free fire ने मेल बॉक्स के अंदर सभी free fire प्लेयर्स को यहाँ पर लेवल अप रिवॉर्ड्स वाला मेल जरूर सेंड किया था और काफी सारे प्लेयर्स के पास तो ये मेल आया, पर उसके बाद भी उन लोगों को यहाँ पर उनके लेवल के अकॉर्डिंग रिवॉर्ड्स नहीं दिए गए। तो काफी सारे लोग अभी परेशान है कि हमें रिवॉर्ड्स कब मिलने वाले हैं। जिससे यहाँ पे 70 लेवल के प्लेयर को मिलने वाला था एक बैनर, 80 लेवल के प्लेयर को मिलने वाला था एक अवतार, 90 लेवल के प्लेयर को मिलने वाला था एक ग्लोल का स्किन, और साथ ही में जिनका लेवल 100 है उनको एक इमोट दिया जा रहा था गरीना free fire की तरफ से। पर दोस्तों काफी सारे प्लेयर्स को उनके लेवल के अकॉर्डिंग रिवॉर्ड्स नहीं मिले। तो भाई आप लोग बिल्कुल भी टेंशन मत लो, आप लोग के वॉल्ट सेक्शन के अंदर आपके रिवॉर्ड्स भेज दी जाएंगे आप लोग के लेवल के अकॉर्डिंग। जिन प्लेयर्स का लेवल यहाँ पर 70 है उनको एक बैनर मिलने वाला है, जिन प्लेयर्स का लेवल यहाँ पर 80 है उनको एक अवतार मिल जाएगा, और जिन प्लेयर्स का लेवल यहाँ पर 90 है उनको एक ग्लोल का स्किन देखने को मिल जाएगा। काफी सारे लोग बोल रहे हैं भाई मेरा 90 लेवल पर मुझे अभी तक ग्लोल का स्किन नहीं मिला। जिन प्लेयर का यहाँ पर लेवल 90 है और वो लोग सोच रहे हैं उनको यहाँ पर ग्लोल का स्किन नहीं मिला, तो वो चेक करने के लिए आप लोगों को ज्यादा कुछ नहीं करना, आप लोगों को सिर्फ वेपन वाले सेक्शन के अंदर जाना है।
वहां पे दोस्तों आप लोगों को देखना है अपना ग्लोअल वाला सेक्शन। वहां पे दोस्तों तुम लोगों को देखने को मिल जाएगा तुम लोगों का ये 90 लेवल वाला ग्लोअल का स्किन, जो कि देखने में काफी ज्यादा ओपी है। और जिन लोगों का लेवल यार मुझे लगता है कि 100 है तो उनको सबसे रेयर रिवॉर्ड मिलने वाला और free fire के इतिहास का मुझे लगता है कि ये सबसे रेयर इमोट भी होने वाला और सबसे रेयर आइटम भी होने वाला है, क्योंकि ये सिर्फ उन प्लेयर्स को मिलेगा जिनका यहाँ पर लेवल 100 होगा। यार ये इमोट देखने में काफ़ी ज़्यादा ओपी है, तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपका लेवल कितना है। और काफ़ी सारे लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन है, भाई जिनका यहाँ पर लेवल 70 80 या फिर 90 या फिर 100 नहीं है और जिनका लेवल सिर्फ यहाँ पर 40 50 है, उनको क्या मिलने वाला। तो भाई आपको यहाँ पे कस्टम रूम कार्ड्स मिलेंगे, मतलब आप लोगों को अच्छे खासे रिवॉर्ड्स देखने को मिल जाएंगे, चाहे आपका लेवल यहाँ पर 40 हो, चाहे आपका लेवल यहाँ 50 हो या फिर 60 लेवल हो, आप लोगों को यहाँ पर लेवल अप रिवॉर्ड पे अच्छे खासे रिवॉर्ड्स देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि गरेना free fire ने ob42 update के बाद ही अपडेट करें। तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि तुम लोगों का कितना लेवल है। मेरा तो अभी सिर्फ 82 लेवल है, आप लोग भी कमेंट करके जरूर बताना। और कल के वीडियो के अंदर एक सब्सक्राइबर ने मुझसे कमेंट करके पूछा था भाई इमोट कैप्सूल इवेंट कब आएगा और उसमें क्या लॉल इमोट होगा। तो भाई देखो इमोट कैप्सूल इवेंट को लेके अभी मेरे पास कोई भी डिटेल नहीं है कि इमोट कैप्सूल इवेंट कब आएगा, पर अगर इमोट कैप्सूल इवेंट आएगा तो वो आप लोग को free fire world series event के टाइम पर ही देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आप लोग को घोस्ट क्रिमिनल इवेंट का जो इमोट है मनी रेन वाला, वही इमोट आप लोग को इमोट कैप्सूल इवेंट के अंदर देखने को मिल सकता है। बस दोस्तों ये मेरी एक प्रेडिक्शन है कि आप लोग को मनी रेन वाला इमोट इमोट कैप्सूल इवेंट के अंदर देखने को मिल सकता है। हो सकता है किसी और इवेंट के ऊपर भी आप लोग को ये मनी रेन वाला इमोट दिया जाए, पर दोस्तों जहां तक मुझे लगता है कि आप लोग को या तो इमोट कैप्सूल इवेंट देखने को मिलेगा या फिर इमोट पार्टी इवेंट देखने को मिलेगा, और इसके अंदर लॉल इमोट होगा या फिर नहीं होगा इसका भी अभी मेरे पास कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। पर दोस्तों मुझे लगता है कि लॉल इमोट बहुत ही कम आने के चांसेस, क्योंकि लॉल इमोट यार काफी रेयर इमोट में से एक माना जाता है, तो इसलिए गरेना free fire इसे इमोट कैप्सूल इवेंट के अंदर नहीं देने वाला। अगर गरेना free fire lol emote को देगा तो वो आप लोगों को डायरेक्ट स्टोर के अंदर देगा, जिसका प्राइस आप लोगों के लिए 500 डायमंड के आसपास होने वाला है। पर दोस्तों अगर इन फ्यूचर मुझे इस इमोट को लेके कोई डिटेल्स मिलती है तो मैं आप लोगों को अपनी किसी एक वीडियो के अंदर अपडेट करके जरूर बताऊंगा। उसके लिए आप लोग यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और नोटिफिकेशन बेल को भी ना ऑल पे सेट करके रखना, ठीक है। और साथ में दोस्तों एक भाई का और कमेंट आया था कल की वीडियो के अंदर, भाई गेम के अंदर 50% का ऑफ कब आया था। तो भाई देखो free fire का एक इतिहास गवाह है कि दोस्तों जब भी गेम के अंदर दिवाली इवेंट आता उस टाइम गरेना free fire 50% का ऑफ जरूर देते स्टोर सेक्शन के अंदर। और दोस्तों इस बार भी आप लोगों को 50% का ऑफ देखने को मिला था, पर वो ओनली क्रेट्स के ऊपर ही देखने को मिला था। पर दोस्तों अभी आप लोगों को यहाँ पर स्टोर सेक्शन के ऊपर कोई भी डिस्काउंट इवेंट देखने को नहीं मिलेगा। जो दोस्तों आप लोगों को नेक्स्ट डिस्काउंट इवेंट देखने को मिलेगा 50% का ऑफ स्टोर सेक्शन के ऊपर, वो आप लोगों को विंटरलैंड इवेंट के टाइम पे देखने को मिलेगा, क्योंकि विंटरलैंड इवेंट के टाइम पे गरेना free fire store section के अंदर जितने भी ओल्ड आइटम्स होने वाले उनको यहाँ पर रिप्लेस करने वाला न्यू आइटम से। जो दोस्तों विंटरलैंड की ओल्ड आइटम्स है उन आइटम्स को गरेना free fire यहाँ पर हमारे स्टोर सेक्शन के अंदर डालेगा और उसके बाद ही आप लोग को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा स्टोर सेक्शन पे 50% का ऑफ। तो आप लोग थोड़ा सा वेट करके रखो, क्योंकि आने वाले टाइम के अंदर आप लोग को स्टोर सेक्शन पे 50% का ऑफ 110% जरूर देखने को मिलेगा, जो कि विंटरलैंड स्पेशल होने वाला है। और दोस्तों बहुत जल्दी गेम के अंदर आप लोगों को FFWS special एक काउंटडाउन स्टार्ट देखने को मिल जाएगा, जिसके ऊपर आप लोगों को एक चैंपियन टी शर्ट बिल्कुल फ्री में मिलने वाली है। पर तुम लोगों को ये फ्री का चैंपियन टी शर्ट कैसे मिलने वाला है ये जानने से पहले तुम लोगों को करना है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ना ऑल पे सेट करना है, क्योंकि तुम लोग वीडियो को अभी तक वॉच कर रहे हो और वॉच कर रहे हो तो मतलब तुम लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है। तो भाई एक लाइक और सब्सक्राइब करके ना अपने भाई के मोटिवेशन को यार दुगना करो। दोस्तों बहुत जल्दी हमारे गेम के अंदर FFWS के फाइनल्स के काउंटडाउन स्टार्ट होने वाला है, जहां पर दोस्तों आप लोगों को पर डे 17 नवंबर से लेकर 26 नवंबर तक लॉग इन करना है गेम को, ठीक है। और जैसे ही गरेना free fire की दी गई इस मिशन को आप लोग कंप्लीट करेंगे तो आप लोग को मिलने वाली यहाँ पर 5 चैंपियंस टी चॉइस क्रेट, जहां पे दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर 3 टी शर्ट्स देखने को मिल जाएगी, जो कि हमारी पास्ट की चैंपियंस टीम रह चुकी है, उनके नाम से ये टी शर्ट देखने को मिलेगी। फर्स्ट आपको देखने को मिलेगी चैंपियंस अटैक्स ऑल अराउंड की, दूसरी आप लोग को देखने को मिल सकती है ईवो फिनिक्स की, जो कि पिछले साल के चैंपियन रह चुके हैं, और तीसरी आप लोग को यहाँ पर मीना सर्वर की एक इन्विटेशनल टीम है वो देखने को मिल सकती है टी शर्ट, ठीक है, जो कि आप लोग देख सकते हैं चैंपियंस ईवो फिनिक्स के नाम से आपको ये टी शर्ट देखने को मिलेगी, जो कि काफी ओपी लग रही है, ठीक है। और इसके अलावा आप लोग को यहाँ पर 2 और टी शर्ट देखने को मिल रहे हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि आप लोग इन तीनों में से किस टी शर्ट को यहाँ पर चॉइस करना पसंद करेंगे। आप लोग दोस्तों दूसरों की मत सुनना, ठीक है, तुम लोग अपने हिसाब से जो भी तुमको फेवरेट हो वही आप लोग यहाँ पर चूज कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत जल्दी गेम के अंदर आप लोगों को गैलेक्सी hyperbook भी रिटर्न में देखने को मिलने वाले, जो कि दोस्तों आप लोगों को 20 नवंबर से लेकर 22 नवंबर के बीच देखने को मिल जाएगी। और 22 नवंबर के दिन गेम के अंदर आप लोगों को इसी हाइपर बुक की टोकन क्रेट देखने को मिल जाएगी, जिसके ऊपर आपको 50% का ऑफ देखने को मिलेगा। और दोस्तों गेम के अंदर जिस दिन आप लोगों को यहाँ पर FFWS की हाइपर बुक देखने को मिलेगी वो आप लोगों को स्टोर सेक्शन के अंदर देखने को मिलेगी। जो अभी हमारी यहाँ पर रैम्पेज की हाइपर बुक चल रही है स्टोर सेक्शन के अंदर, उसी को हटा के गरेना free fire FFWS की गैलेक्सी वाली हाइपर बुक डाल देगी और दोस्तों आप लोग उसको निकाल सकते हैं यहाँ पर 300 से 400 डायमंड के अंदर। और जब तुम 300 से 400 डायमंड लगा के हाइपर बुक को निकालोगे तो उसके बाद तुम लोगों को बस वेट करना है 22 नवंबर का, क्योंकि 22 नवंबर के दिन ही गेम के अंदर आप लोगों को इसी गैलेक्सी hyperbook की टोकन क्रेट देखने को मिल जाएगी, जिसके ऊपर दोस्तों आप लोगों को 50% का ऑफ देखने को मिलेगा और तुम उस हाइपर बुक को यहाँ पर अपग्रेड कर पाओगे। तो तुम लोग मुझे कमेंट करके बताना क्या तुम लोग इस हाइपर बुक को निकालोगे या फिर नहीं। दोस्तों अगर रैम्पेज की हाइपर बुक के बाद अगर मुझे कोई हाइपर बुक पसंद आती है तो वो यही वाली गैलेक्सी की हाइपर बुक है, तो तुम लोग इसको निकाल सकते हो। और कल के वीडियो के अंदर एक भाई का और कमेंट था, क्या भाई गेम के अंदर कोबरा बंडल रिटर्न आएगा या फिर नहीं। तो भाई गेम के अंदर अभी आप लोगों को कोबरा बंडल रिटर्न नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि दोस्तों गेम के अंदर आप लोगों को कोई भी जो ईवो बंडल देना होता है वो दोस्तों उसी के सिमिलर इवेंट पे दिया जाता है। इस तरीके से अभी गेम के अंदर आप लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, FFWS का इवेंट। तो आप लोगों को जो नेक्स्ट ईवो बंडल देखने को मिलेगा वो FFWS galaxy theme पर बेस देखने को मिलेगा। तो भाई कोबरा बंडल अभी आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा, तुम लोगों को करीबन यहाँ पर 3 महीने का और वेट करना पड़ेगा अगर तुम लोगों को यहाँ पर इस कोबरा बंडल को निकालना है, क्योंकि मुझे लगता है कि ये आप लोगों को जनवरी या फिर फरवरी के आसपास देखने को मिल जाएगा गेम के अंदर। तो भाई तुम लोग अपने डायमंड्स को संभाल के रखो अगर तुम लोग यहाँ पर कोबरा बंडल को निकालना चाहते हो, पर दोस्तों जो आप लोगों के लिए नेक्स्ट ईवो बंडल देखने को मिलेगा FFWS galaxy theme पर बेस, वो आप लोगों को गेम के अंदर बहुत जल्दी देखने को मिलने वाला है। जो कि दोस्तों कल के वीडियो के अंदर एक भाई का यही कमेंट आया था, भाई FFWS का जो ईवो बंडल है वो हमें गेम के अंदर कब देखने को मिलेगा। तो भाई फाइनली इसकी डेट भी निकल के आ चुकी है, जो कि है 17 नवंबर। और 17 नवंबर के दिन आप लोगों को रिंग इवेंट के ऊपर FFWS का ईवो बंडल देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोगों को एक रिंग इवेंट के ऊपर देखने को मिलने वाला है। ये रिंग इवेंट तुम लोगों को यहाँ पर 17 नवंबर के दिन देखने को मिल जाएगा, जो कि करीबन यहाँ पर 29 नवंबर के आसपास तक चलने वाला है। और इस रिंग इवेंट के ऊपर तुम लोगों को यहाँ पर FFWS का ईवो बंडल देखने को मिल जाएगा, जो कि काफी ज्यादा यूनिक बंडल में से मुझे एक लगता है। अगर कोबरा बंडल के बाद या फिर रैम्पेज बंडल के बाद अगर मुझे कोई बंडल पसंद है तो भाई ये वही वाला बंडल है, जो कि गैलेक्सी बंडल। और दोस्तों ये रिंग इवेंट पे आपको देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में तुम लोगों को यहाँ पर FFWS theme पर बेस कोई और आइटम भी दिया जा सकता है गरीना free fire की तरफ से। पर दोस्तों इस रिंग इवेंट के ऊपर मुझे लगता है कि आप लोगों को यहाँ पर 4 के 4 बंडल देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। बस दोस्तों ये मेरी एक प्रेडिक्शन है कि तुम लोगों को देखने को मिल सकता है, पर अगर गरीना free fire अपनी चाहे तो भाई कुछ भी कर सकता है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर एक सिर्फ मेन बेसिक बंडल निकालना पड़ता है, उसके बाद तुम लोगों को यहाँ पर उस बंडल को करना पड़ता है अपग्रेड। तो अगर तुम लोग यहाँ पर अपग्रेड करने से बचना चाहते हो तो तुम लोगों को यहाँ पर रिंग इवेंट के ऊपर से भी इसके बाकी के बंडल्स निकाल सकते हो, ठीक है, अगर तुम लोग चाहो तो। पर यार मुझे लगता है कि बहुत कम चांस है कि तुम लोग के बाकी के 4 बंडल्स देखने को मिलेंगे इस रिंग इवेंट के ऊपर, क्योंकि बाकी के और आइटम्स भी आप लोग को इसी रिंग इवेंट के ऊपर देखने को मिलने वाले हैं। तो तुम लोग मुझे कमेंट करके बताना क्या तुम लोग यहाँ पर इस FFWS के ईवो बंडल को निकालोगे या फिर नहीं। और ये गेम के अंदर आप लोगों को 17 नवंबर के दिन देखने को मिल जाएगा और ये चलने वाला पूरा 29 नवंबर तक। तो भाई बहुत टाइम है, अगर तुम लोग निकालना चाहो तो निकाल लेना, वरना तुम लोग वेट कर सकते हो। आने वाले टाइम के अंदर आप लोग को यहाँ पर विंटरलैंड इवेंट की थीम पर बेस ईवो बंडल देखने को मिल जाएगा। तो भाई आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को बहुत सारी अपडेट्स दे दिया है, तो तुम लोगों को अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना और तुम लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि आप लोगों को अब किस और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए, क्योंकि कल के वीडियो से जितने भी कमेंट आए थे मैंने सभी को पिक किया, ठीक है, और सभी के यहाँ पर मैंने रिप्लाई करे हैं। तो होप दोस्तों तुम लोगों को तुम्हारे भाई का काम पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ना ऑल पर सेट करें। तो दोस्तों अब मिलते हैं हमारी नेक्स्ट एंड न्यू वीडियो पे, तब तक के लिए bye bye, love you and take care, always keep smiling guys. जय हिंद, जय भारत।